सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक के 20 जुलाई 2022 वारे बुधवार, समय हुआ है सुबह की साढ़े नौ। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी देखने को मिली है, वहीं बांग्लादेश में आ, कितने टका की नरमी देखने को मिली है, मध्य प्रदेश के प्याज में कितनी गाड़ी बैलेंस बचा हुआ है बांग्लादेश बॉर्डर पर, बोमरा बॉर्डर पर, वहीं कितनी गाड़ी अंदर ली है बांग्लादेश ने। साथ ही साथ कल क्या भाव रहा इंदौर की चौइत्रा मंडी में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों का। तो इन्हीं सभी विषयों को लेकर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के माध्यम से आपको इंदौर की चौइत्रा मंडी की ए टू जेड संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी उपलब्ध करवाई जा रही है। किसान भाइयों, अगर जानकारी अच्छी लगे तो हमारे और भी अन्नदाताओं तक जानकारी को शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाल कलर की घंटी का बटन दबा के उसे ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारा आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन समय से पहुंच सके। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं बॉर्डर की। बांग्लादेश बॉर्डर पर अभी 10 गाड़ी बैलेंस में माल बचा हुआ है, इकतालीस गाड़ी अंदर ली गई है। इकतालीस गाड़ी किस रेट में ली गई है तो वो ली गई है सत्ताईस से अट्ठाईस टका प्रति किलो के हिसाब से नासिक का प्याज अंदर गया है, मीडियम मोटा माल। वहीं मध्य प्रदेश का जो प्याज है वो उन्नीस सौ चौबीस रुपये प्रति टका के हिसाब से गया है। नासिक के प्याज में कल नरमी देखने को नहीं मिली, लेकिन दो टका की नरमी हमें मध्य प्रदेश के प्याज में देखने को मिली। समझ में नहीं आया ऐसा क्यों किया बांग्लादेश ने, पता नहीं, समझ में नहीं आया वहां के व्यापारियों ने ऐसा क्यों किया। तो उन्नीस सौ चौबीस टका के हिसाब से यानी कि पिचासी पैसे का एक टका होता है। अब गणित आप लगा लीजिएगा कि क्या रुपए किलो पड़ा, उसमें यहां से वहां तक का खर्च, इंपोर्ट करने का खर्च, टैक्स का जो है टैक्स लगता है भारत सरकार को देना पड़ता है जो एक्सपोर्ट होता है माल, तो वो खर्च, यहां से भाड़ा गया उसका खर्च, इधर से उधर ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट का खर्च, यानी कि यहाँ से इधर इस ट्रक से उस ट्रक में चढ़ाने का खर्च, टोटल खर्च मिलाएंगे तो वही सात आठ रुपये, नौ रुपये, दस रुपये के लगभग लगभग बच रहा है गोल्टा गोल्टी के, यानी कि छोटे प्याज का। वहाँ पे छोटा प्याज ही जाता है, बड़ा प्याज नहीं लेते वो लोग। तो हमारे यहाँ तीन रुपये चार रुपये में भी गोल्टी बिक रही है, पाँच छः रुपये में गोल्टा बिक रहा है। और वो उनको अगर जो एक्सपोर्ट है उनको ज़्यादा ज़्यादा आठ रुपये नौ रुपये आ रहा है बचत के, तो दो तीन रुपये का बिजनेस है, कोई ज़्यादा बड़ी भारी बात नहीं है। अगर ये जो उन्नीस से चौबीस टका जा रहा है, ये चालीस से पचास टका के बीच में होता मामला, तो हमारा गोल्टा गोल्टी बीस पच्चीस रुपये बिक जाता है आराम से यहाँ पे। तो ये तो फंडा वहाँ का हो गया। बैलेंसिंग माल दस गाड़ी बचा हुआ है, उन्होंने इतनी गाड़ी ली नहीं। मुझे ऐसा लगा था कि भारत के लोग गाड़ी ज़्यादा नहीं भेज पा रहे हैं, कम भेज रहे हैं, उसी कारण से उनको मांग है, फिर भी गाड़ियाँ कम जा रही। इतने दिनों से मेरे दिमाग में ये चल रही थी, फिल्म, लेकिन अभी देखने में मिला है कि वहाँ पे दस गाड़ी बैलेंसिंग माल कर दिया उन्होंने, मतलब उन्हें चाहिए चालीस गाड़ी के अंदर अंदर डेली, ठीक है, अभी के लिए। तो अब हम बात करेंगे इंदौर की चौइत्रा मंडी में कल प्याज, आलू और लहसुन क्या रेट रहा। तो प्याज मॉडल भाव एक हज़ार से साढ़े बारह सौ रुपये और ऊपर में इक्का दुक्का लाट बारह सौ से चौदह सौ के बीच में। लहसुन मॉडल भाव एक हज़ार से दो हज़ार के बीच में, इक्का दुक्का लाट दो हज़ार से तीन हज़ार के बीच में। लस हमारा जो आलू है ज्योति उन्नीस रुपये भी बिका, अट्ठारह साढ़े अट्ठारह उन्नीस रुपये तक भी बिका। हमारा सोना चिप साढ़े अट्ठारह बिका, एल आर अट्ठारह सौ रुपये तक बिका, ए टी एल सत्रह सौ रुपये तक बिका, सुपर सिक्स जो है वो सोलह सौ रुपये तक टच हुआ। उत्तर प्रदेश का जो आलू है वो भी पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये तक बिका। पोखराज बारह सौ रुपये टच हुआ, गुल्ला एक हज़ार रुपये टच हुआ। तो ये तो हो गई कल के भाव की जानकारी। अब हम देते हैं आपको आज की आवक की जानकारी कि आज कितनी आवक देखने को मिली है इंदौर मंडी में आलू प्याज लहसुन की। प्याज की आवक देखने को मिली है चालीस से बयालीस हज़ार पैकेट, लहसुन की आवक पंद्रह हज़ार पैकेट, आलू की आवक दस हज़ार पैकेट। मेरे किसान भाइयों, फाइनल जो वीडियो आएगा वो आएगा करीब करीब शाम को साढ़े पाँच के लगभग लगभग। जो साढ़े छः बजे वीडियो आ रहा था वो साढ़े पाँच बजे आएगा अभी फाइनल वीडियो, और शुरुआती नीलामी का जो वीडियो है वो साढ़े बारह बजे फिक्स आ जाएगा, देखने को मिलेगा आपको। तब तक के लिए आप सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। जय जवान जय किसान जय हिंद जय भारत। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।